तो नमस्कार मित्रों, आज के इस वीडियो में हम सभी बिहार D.El.Ed face to face प्रथम वर्ष के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर को देखेंगे, जो कि आपका F1 सब्जेक्ट से है, समाज शिक्षा और पाठ्यचर्या की समझ। और इसके लिए आप सभी को सत्तर अंक निर्धारित किए जाते हैं और तीन घंटे पंद्रह मिनट की समयावधि होती है आपकी। तो आइए इस प्रश्न पत्र को देखते हैं। इस प्रश्न पत्र को देखने के बाद आप सभी अंदाज़ा लगा सकेंगे कि किस प्रकार से आपके एग्ज़ाम में प्रश्न आते हैं और अपनी तैयारी जो है आप बेहतर से बेहतर तरीके से कर पाएंगे। तो यहाँ पे आपका खंड क दिया गया हुआ है, सेक्शन ए, जिसका पहला प्रश्न है आपका, बच्चे तथा बचपन से आप क्या समझते हैं, उदाहरण के माध्यम से इसे स्पष्ट कीजिए। पाँच अंक का ये प्रश्न है आपका। और अथवा में भी एक प्रश्न है, समाजीकरण की प्रक्रिया को स्पष्ट करें। इन दोनों प्रश्नों में से एक प्रश्न का जवाब आपको देना है। अंक निर्धारण है पाँच अंक। दूसरा प्रश्न है आपका, शिक्षा का क्या तात्पर्य है, परिभाषा के माध्यम से स्पष्ट कीजिए, अथवा शिक्षा की प्रकृति कैसी होनी चाहिए, स्पष्ट कीजिए। तीसरा प्रश्न है आपका, ज्ञान क्या है, ज्ञान कैसे प्राप्त किया जाता है, अथवा इसके ज्ञान तथा सूचना में अंतर स्पष्ट कीजिए। पाँच अंक का ये प्रश्न है। और चौथा प्रश्न आपका है, शिक्षा नए समाज बनाने की एक प्रक्रिया है, स्पष्ट करें, अथवा शिक्षा एक सामाजिक प्रक्रिया है, वर्णन करें। पांचवा प्रश्न है आपका, विद्यालय के अंदर और बाहर के ज्ञान के बीच गहरा जुड़ाव है, क्या आप सहमत हैं, उदाहरण के माध्यम से स्पष्ट करें। आठवां में प्रश्न है आपका, स्थानीय तथा सार्वभौम ज्ञान में अंतर स्पष्ट कीजिए। छठा प्रश्न है आपका, पाठ्यचर्या और पाठ्यक्रम में अंतर स्पष्ट कीजिए। और छह प्रश्न यहाँ पर आपको लघुत्तरीय प्रश्न के रूप में दिए गए हैं, यानी छः प्रश्नों के लिए पाँच पाँच अंक, तीस अंक के ये आपके यहाँ पे लघुत्तरीय प्रश्न पूछे गए हैं। अब आते हैं हम खंड ख के तरफ। सेक्शन बी में आप सभी के दस अंक के प्रश्न पूछे जाते हैं दीर्घोत्तरीय प्रश्न के रूप में। तो देखते हैं हमारा पहला प्रश्न क्या है। सर्वोच्च शिक्षा वही है जो संपूर्ण सृष्टि से हमारे जीवन का सामंजस्य स्थापित करे, व्याख्या करे। उसके बाद में आठवां प्रश्न है आपका, बच्चों के समाजीकरण में माता-पिता तथा समुदाय की भूमिका को उपयुक्त उदाहरणों के साथ वर्णन करें।
नौवां प्रश्न है आपके लिए, जे कृष्णमूर्ति के शैक्षिक विचारों की चर्चा करें, वर्तमान परिप्रेक्ष्य में इनकी प्रासंगिकता पर विचार करें। और दसवां प्रश्न है आपका, बच्चों की पाठ्य पुस्तकें शिक्षा, ज्ञान एवं समाजीकरण के माध्यम के रूप में किस प्रकार है, उदाहरणों के माध्यम से स्पष्ट कीजिए। उसके बाद ग्यारहवां प्रश्न जिसमें आपको टिप्पणी लिखनी है, निम्नांकित में से किन्हीं दो पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखें। क में है अच्छे शिक्षण की विशेषताएं, ख में है राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की रूपरेखा 2005 और ग में है डॉक्टर जाकिर हुसैन। इन तीनों में से किसी दो पर आपको टिप्पणी लिखनी है, प्रत्येक के लिए पाँच अंक मिलेंगे। और इस प्रकार से यहाँ पर आपका टोटल सेवेंटी मार्क्स का जो आपका पहला F1 paper है उसका मैंने आप सभी को करा दिया। क्वेश्चन पेपर देख लिया आप सभी ने कि किस प्रकार से प्रश्न आता है, और इसी तरह से आप सभी अपनी बेहतर तैयारी करें। नेक्स्ट वीडियो में आप सभी को F2, F3 सारे विषयों का मैं प्रीवियस ईयर क्वेश्चन दे दूंगा। धन्यवाद।